हे उपाय मुड, हे भगवान, हे आत्मन, परमेश्वर्थी जुदा जुदा भावो माटे, शा माटे श्रम कर्या करे छे, जो तु आत्माने थोडो प्रसन न करे, तो आ संपत्तियो शी विशात्मा छे, तारा परम तेजनी अंदर अज विशाल सामराचे व्यापी रहेलो छे योगशास्त्र प्रकाश बार, सलोक, पंचावन, जैन तत्वगनान अने जैन आचार ने दर्शावतो योगशास्त्र ग्रंत राजा कुमारपाल ने खुब गमी गयो हतो, पोताना जीवन ना अंतकाल सुदी इमने वो नियम राख्यानों कहवाई छे, के सवारे योगशास योगशास्त्र ना प्रथम चार प्रकाश मा संपूर्ण अहिंसा, मास पक्षण, निशेद, मध्यपान, विरोध अने संपूर्ण सत्य इचार बाबतोंनों स्पस्ट प्रदिपादन करियो छे, इमा अपवाथी वर्तनार नी के तेनो सगवडियो अर्थकरनार शास्त्रका पारोनी श्री हेमचंद्राचारिय सकत तिका करे छे, हेमचंद्राचारिय पासे दी किटलिक स्तोत रश्नाओं मले छे, तेमा लागणी ना उद्वेक ना बदले एगनानी ने शोपतो संयम जुवा मले छे, आथीश देवो अयोग्यव विच्छत छे, मा कहे छे, हे वीर के केवल श्रद्धाती तारा प्रत्य पक्षपात नथी, के केवल द्वेश्ने लिधे परसंप्रदाई प्रत्य अरुची नथी, योग्यरी ते आत्मवनी परिक्षा करिया पछीच सर्वशक्ती मान एवो तमारो आश्रे लिधो छे, अयोग व्यवच्छेद्दी का, ध्रात हो गायो छे, एमने जीन दर्शननी विगत पूर्ण अने विशेष्ता भरी महत्ता दर्शावी छे, एमने कहुँ छे कि वित्राक्ती चड़िया तो कोई दर्शन नथी, अने अने कांत्वी ना कोई बीजो स्ट्रेस्टन याय मार्ग नथी, आस्तोत्रमा अन्य मत्वादिय सास्त्रने सदोष ठेरावी ने तेजसी वाणी मा जीन साशननी महत्ता दर्शावी छे, आस्तोत्रनों अन्ते इमनी समदर्शीता व्यक्त करे छे, अने जीन सासनच प्रामाणी खुई ने तेनों गवरोव दर्शावे छे, आमा सरल अने मधूर शब्दों मा भगवान आरादना करवामा आवी छे, अन्य योग वव छेदी का द्रात्रिशिंका मा भगवान माहवीर ना अतिशयो वर्णावी ने पची, न्याय, वैशेशिक, मिमांसा, वेदान, साख्य, बौध अने चारवाग ए अन्य दर्शनों निक शमिक्षा करया पची, जहिन दर्शनना स्यादवादनी महत्ता दर्शावी छे, आब अन्य ध्रात्रि शिका करता वित्राक स्तोत्र नों प्रकार चुदो छे, वित्राक स्तोत्र मा भक्ती भाव थी उच्वरतू रधै प्रगड थाई छे, 20 विभाग मा वेचा एला वित्राक स्तोत्र ना दररेक विभाग Geral divine प्रक भक्त रदयज प्रगट थाई चे आ स्तोत्र नी रश्ना कुमार पार राजा माटे करी हती वित्राख स्तोत्र भक्ती नू एक मदोर काव्य बनी गवुँचे भक्ती नी साथे जीन दर्शन पन तेमा अनुस्यूत चे एमनी समन वा यात्मक अने व्यापक द्रस्टिनों परिचय पन थाई चे आमार रस आनन अने आर्ज़े हो चे एक स्थाले तेवो कहे चे हे नाथ सदाय मारा नेत्रों आपना मुखना दर्शन थी प्राप्त थाथा सुखनी लालसा वाला थाई मारा बे हाथ तमारी उपासना करना रा अने मारा कान सदाय तमारा गुणने सांभलना रथाओ कुण्ठित होई तोई पन तारा गुणने ग्रहन करवा प्रत्य जो मारी आ वाणी उतकंठित थाई तो ते वाणी खरेखर शुबह जो बिजा प्रकार निवाणी नों शो उप्योग छे उँ आपनो भृत्य छो दास छो किंकर छो सारू इम कहीने हे नात्मर स्विकार कर आनाती वधारे हों कशु कहतो नती वित्राक स्थव प्रकाश 10 स्लोक 6-7-8 आ आक्वे स्तोत्र अनुस्टुप छंदमा वहे छे अने भक्ती नों एक मदोर भाव अनुभो करावे छे आथी स्तोत्र साहित्यमा आ रदैस परशी स्तोत्र उचुस्तान धरावे छे जो महादेव विरक्ती वाला होई वित्राग होई तो ते अमारे मन जीन छे एवा भाव साते कलिकाल सर्वगना हेमचंद्राचारियानु अनुस्टूप अने आर्या चंदमा लखायेलु चुम्माली स्लोकोनु महादेव स्तोत्र अगावना त्रण स्तोत्र जेवो प्रोटी धरावतु न थी अनुछेल्लो स्लोक आर्या चंदमा लखायो छे महादेव स्ताक लख्यू हतु एच प्रमाणी ले अरुसरी ने हिमचंद्राचारिया आज स्तोत्र लख्यू होई एस अंभविच्छे महादेवनु स्वरुप केवो होगो चुए ते विविद लक्षणों वड़े दर्शाय हो छे सिद्धराज हिमचंद्राचारिय सोमनातना मंदिर मा गया हता त्यारे आनो छेवट नो स्लोक सोमनातनी पुजा वक्ते कयो हतो तेम प्रबंधकारों नू मानूँ छे अस्तलोक छे जन्म रुपी बीजना अंकुर ने जन्म आपना रागादी जेना क्षै पायमा छे ते ब्रह्मा, विष्णु, शिव के जीन तेने नमस्कार हजो मिरु तुंग प्रबच्चिन तामणी प्रकास चार पुस्ट पंच्यासी सिंधी सीरीस नी आवरुत्ती आ उप्रांत मात्री स्लोकोनू सकला हर्त स्रोत्र मलेचे, जेमा मुख्यत्वे तिर्थं करोनी स्तुती छे, आ बद्धी क्रुतियों उप्रांत अहनना समुच्चे अहर निती जेवा केटलिक संदिक दक्रुतियों हेम चंद्राचार्याने नामे चड़ेली मलेचे तेमज अनेकार्थ शेष, प्रमान शास्त्र, शेष संग्रह नाममाला, सब्त संदान महाकाध्य जेवी कलिकाल सर्वग्नानी रचेली गणाती अनुलप्त क्रुतियों कोई संशोधगनी राहाजोईने बेठी छे श्री हेम चंद्राचार्याने आवी विपल सहित्य साधना जोता के वो अनुभव थाई छे डॉक्टर पिटर्सने एमना जिवनकार्य विशे आश्यर्य व्यक्त करता हेम चंद्राचार्याने गणाननों महासागर उर्षन अफ नोलेज गया हता पंदित बेचर दास दोशी एमना अगात पंदित्य पुर्ण व्यक्तित्वने जीवन शब्द कोष कहीने अंजली आपे छे तो मुनी पुन्य विजय जी एमनी सर्व धर्म संभाव अने अनेकान द्रस्टीने जोईने तेमने श्यादवाद विग्नान मुर्ती तरीके उलखावे छे कलिकाल सर्वगन हेम चंद्राचार्य संस्कृत प्राकृत अने अपब्रश भाषाना महान सर्जक संगराहक अने संयोजक हता इमनी रशनाओं मा एक बाजु पूति की असमीता सोलंकी यूगनी गरिमा अने सरस्वती पुजगनी यूद सा प्रगठ थाई छे तो बीजीवा जो तरक विचार व्याकरण साहित्या दर्शन सुधी नो व्याप मले छे कवी संपादक कोशकार व्याकरण शास्रे इतियासकार अने समाज सुधारक्ती मांडी ने योगना उचा शिखरो सुधी इमनी द्रस्टी फेलाए ली छे अने बद्देज इमनी प्रतिभा समर्थ पणे वीरे छे इमनो विपूल ग्रंतबंडार विशाल गनान कुष्णेज लागे छे इमनी कृतियो इतली वदी छे कोई एक व्यक्ति आजीवन नहीं बलके किटली ए व्यक्तियो एक साथे मलीने जीवन पर संचोधन करे अन्कावी हिमचंद्राचारिय ना शिश्य देवचंद्र ना शब्दों मा कहिए तो अपनने ख्याला ग्याओ छे बद्धाबो निद्धिम मंत्रादिगड़ी श्री हिंचंद्रो गुरू बीर संवन बार सोगंतरीस मा कलिकाल सरवगन हेम चंद्राचार्य कालधर मा पाम्याँ ए अंगे किर्ति कौमधी नो रचेईता समेश्वर कहे छे हेम सुरीनो स्वरग्वास था विद्वता आश्रय में होनी बनी जाये छे चोर्यासी वर्ष्णी वये कलिकाल सरवगन हेम चंद्राचारी इमनुक्षर जीवन संकेली लिदू परन्तु इमनु विपुल अक्षर जीवन जोता आदरपुर्ण आश्रय सिवाई भीजो कोई भाव थतो नथी अलेक नारचेता छे पदमश्री डॉक्टर कुमार पाड़ भाई देशाई अमदावाद अस्तु